हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Fixed Deposit Account. Fixed Deposit Account को हम FD भी कहते हैं। FD करवा लो, कई लोग कहते हैं FD करानी चाहिए, अच्छा होता है, ये होता है, वो होता है। तो FD होता क्या है, Fixed Deposit Account क्या होता है, चलिए सिंपल वर्ड्स में शुरू करते हैं। A fixed amount is deposited for a fixed period of time. Fixed Deposit Account एक ऐसा अकाउंट होता है जिसमें एक fixed amount fixed time period के लिए डिपॉजिट करवा दिया जाता है। फॉर एग्जांपल, मैंने 5 लाख रुपए या 1 लाख रुपए या अपनी हैसियत के हिसाब से एक अमाउंट फिक्स टाइम पीरियड के लिए 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 साल, 10 साल, 20 साल के लिए डिपॉजिट करवा दिए, उसे Fixed Deposit Account कहते हैं। Longer the period of deposits, higher is the rate of interest. जितना लंबे टाइम के लिए कराओगे उतना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको मिलेगा। Rate of interest is higher from all other types of accounts. जितने भी अदर Types Of Accounts हैं उनसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है इसमें, क्योंकि इसमें बैंक के पास फिक्स्ड पड़ा है ना पैसा और कोई निकलवा नहीं सकता। अगर निकलवाओगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कट कुट के मिलेगा, ठीक है। Uh, very famous in the past decades, but due to frequent reduction in the rate of interest, people are now discouraged and moving towards the share markets and other way outs. ये पुराने सालों में तो बहुत फेमस था कि लोग जो बूढ़े बूढ़े हैं अभी भी वो FD करा के बैठे हुए हैं। यंग लोग भी कराते हैं, मगर ज़्यादातर बूढ़ों ने FD करवाई हुई है। अ, बूढ़े मतलब बुजुर्ग, मैं डिसरिस्पेक्ट नहीं दे रहा। तो, अ, बेसिकली उन्होंने FD करवाई है और पिछले टाइम पे रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत हायर था, 9%, 8%, कम होते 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 5%, 5.5% रह गया। तो लोग डिस्करेज फील करते हैं आजकल। वो कहते हैं इससे तो अच्छा शेयर मार्केट में लगा दो। शेयर मार्केट को अगर हल्की सी नॉलेज से करेंगे तो कम से कम 10-15% का रेट ऑफ इंटरेस्ट दे देता है एज़ कंपेयर टू 5% का rate of interest. Nowadays rate of interest can not beat inflation rate. अब आप खुद सोचो, आपने FD करवाई 5 लाख की, ठीक है, तो 5% के हिसाब से जो आपको मिला उससे ज़्यादा तो इन्फ्लेशन रेट है। इन्फ्लेशन में रेट मतलब कभी-कभी तो ऐसा हो जाता है कि आपने 5 लाख की परचेजिंग पावर बैंक में जमा कराई, आपको 5 लाख की कोई चीज़ जो आप 5 साल पहले ख़रीद सकते थे वो 5 साल के बाद विद रेट ऑफ इंटरेस्ट जो बैंक आपको पैसा देगा, अब वो चीज़ 4-5 गुना बढ़ चुकी है, मतलब उसका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। फॉर एग्जांपल देता हूँ एक छोटा सा, मान लो आपने 50 लाख की FD कराई और 5 साल के बाद आपको 50 लाख में एक घर मिल रहा था, 5 साल के बाद उस घर की कीमत होगी 50 लाख की बजाय 80 लाख, और 80 लाख आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट तो नहीं मिल सकता ना। तो कहने की बात यह है कि जब आपको मैच्योरिटी होगी FD की तब भी आपको उतने पैसे मि-, नहीं मिलेंगे जितनी चीज़ें महंगी हो जाएंगी। तो इसीलिए आजकल लोग जो है FD के लिए डिस्करेज होते हैं, क्योंकि जितने की FD कराते हैं, जितने परचेजिंग पावर की FD करा रहे हैं, जितने टाइम की FD हुई है उस टाइम के बाद अगर आप वही मैच्योरिटी, अ, जो अमाउंट है उसको निकलवा के वही चीज़ खरीदना चाहेंगे तो शायद वो चीज़ भी ना आए, क्योंकि इन्फ्लेशन रेट FD के रेट को बीट कर रही है। महंगाई की जो दर है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है और FD के जो रेट है वो इतनी तेज़ी से नहीं बढ़ पा रहे। तो आप ज़्यादा परचेजिंग पावर दे के फ्यूचर में कम परचेजिंग पावर ले रहे हैं, इसीलिए लोग डिस्करेज फील होते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो please like, share and subscribe. Next video मैं लेके आऊँगा E-banking या Digital Payment पे। Till then take care, have a nice day.